तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपसे MSc Electronic Science Course के बारे में आपसे मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं। सबसे पहले मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं कि MSc Electronic Science का कोर्स आखिर क्या होता है, इसमें किस प्रकार के सब्जेक्ट्स होते हैं, आखिर यह कोर्स कितने वर्ष का कोर्स होता है, इस कोर्स का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है और अंत में दोस्तों मैं आपसे जॉब प्रोफाइल्स के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि अगर आप इस कोर्स को आप पूरा कर लेते हो आपको किस प्रकार की जॉब मिल सकती है। तो यह सारी बातों को मैं आपसे इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं। हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हो Educational Words Touch चैनल। तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं MSc Electronic Science Course के बारे में। और दोस्तों अगर आपने ट्वेल्थ या Graduation की क्लास को पास कर लिया है और अगर आपको ये जानना है कि ट्वेल्थ या Graduation की क्लास को पास करने के बाद आखिर कौन-कौन से कोर्सेस होते हैं, तो मैंने उन वीडियोस का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप इस वीडियो के ख़त्म होने के बाद उन वीडियोस को भी ज़रूर देखिएगा। तो चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो अगर आपसे मैं MSc Electronic Science Course के बारे में आपसे मैं डिस्कस करूं तो एमएससी का मतलब होता है मास्टर ऑफ साइंस और MSc Electronic Science का जो कोर्स है वो एक पोस्ट ग्रेजुएट लेवल की डिग्री का कोर्स होता है, जो कि आज के टाइम में काफ़ी सारे स्टूडेंट्स Graduation के बाद इस कोर्स को करते हैं। इस कोर्स के माध्यम से आप एक डीप रिसर्च करते हो, जिसके जरिए आपको इलेक्ट्रिकल सर्किट्स और इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट्स के बारे में आपको स्टडी करवाया जाता है। तो आज के टाइम में भी काफ़ी सारी यूनिवर्सिटीज़ हैं जो इस कोर्स को करवाती हैं। अभी आपसे मैं कोर्स ड्यूरेशन के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि यानी यह कोर्स आखिर कितने वर्ष का कोर्स होता है। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूं कि यह कोर्स दो वर्ष का कोर्स होता है, जिसमें कुल चार सेमेस्टर होते हैं और एक सेमेस्टर की जो लेंथ होती है वो दोस्तों छः महीने तक की होती है। अभी आपसे मैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूँ कि यानी अगर आप इस कोर्स को करना चाहते हो तो इसके लिए आखिर आपको क्या करना पड़ेगा। तो इस कोर्स को करने के लिए दोस्तों आपको जो बैचलर की जो डिग्री है उसे आपको पास करनी पड़ेगी। पर ज़्यादातर जो स्टूडेंट्स होते हैं वो BSc Electronic Science का कोर्स पूरा करने के बाद ही इस कोर्स को करते हैं। अभी आपसे मैं जॉब प्रोफाइल्स के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि जिन्हें अगर आप इस कोर्स को पूरा कर लेते हो आपको किस प्रकार की जॉब मिल सकती है। तो दोस्तों आप इंजीनियरिंग मैनेजर बन सकते हो, आप प्रोडक्शन मैनेजर बन सकते हो। इसके अलावा दोस्तों आप जो टीचर की जो जॉब है उसे भी आप हासिल कर सकते हो। तो जैसा अब आपकी पर्सनल स्किल और नॉलेज के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कौन से सेक्टर में आपको जॉब मिल सकती है। अभी आपसे मैं सब्जेक्ट्स के बारे में आपसे मैं डिस्कस करने वाला हूं कि यानी आप इस कोर्स में अगर किस प्रकार के जो सब्जेक्ट्स होते हैं वो आप स्टडी करते हो। इस कोर्स में आप integrated circuit processing techniques, digital circuits and system design, device electronics for ICS etcetera topics और सब्जेक्ट्स आप इस कोर्स के दौरान आप स्टडी करते हो। और भी इस कोर्स में कई सारे सब्जेक्ट्स होते हैं जो आपको इस कोर्स के दौरान आपको करवाए जाते हैं। और मैं आपको बताना चाहता हूं कि कई यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेज के सिलेबस के हिसाब से यह जो Subject हैं वो डिफरेंट भी हो सकते हैं।
तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपसे MSc Electronic Science Course के बारे में आपसे मैंने इस वीडियो में डिस्कस किया है। मुझे लगता है कि आपको इस वीडियो के माध्यम से काफ़ी अच्छी जानकारी आपको प्राप्त हुई होगी। और अगर आपको किसी भी प्रकार का कोई डाउट है तो दोस्तों आप नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो, नहीं तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और भी कई सारे कोर्सेस के बारे में वीडियोस मिल जाएंगी, आप उन्हें वहां जाकर भी देख सकते हो। तो अंत में दोस्तों अभी आपको यह वीडियो कैसी लगी? अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।